दोस्तों, अगर आप एनटीपीसी जैसे पावर प्लांट में अगर इच्छुक हैं जॉब करने के लिए तो आप इस फॉर्म को ज़रूर अप्लाई करें। अब अब बात आती है इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए आपको एलिजिबिलिटी क्या होनी चाहिए और कितने पोस्ट हैं, किस एरिया से कितने पोस्ट हैं और कब तक इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, किस डेट से इस फॉर्म को अप्लाई करना स्टार्ट होगा, इन सभी के बारे में फुल डिटेल्स आपको स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो के अंतर्गत बताने वाला हूं। तो दोस्तों, वीडियो को आप पूरा देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा और चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा। तो चलिए फटाफट वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, जैसा कि स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये नोटिफिकेशन कुछ इस प्रकार से है और अभी मैं बात करता हूँ रिक्वायरमेंट की कि किस डेट से आप अप्लाई कर सकते हैं और कितने पोस्ट हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं कि आपका अप्लाई करने का जो डेट है वह 28 अक्टूबर से स्टार्ट, यानी कि आज से स्टार्ट हो गया है और ये आपके 11 नवंबर तक आप इसका लास्ट डेट है, यानी कि 11 नवंबर तक आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि कितने पोस्ट आए हैं किस एरिया से, इसके बारे में आप जान लीजिए। तो सबसे पहले पोस्ट के बारे में बात करते हैं। जैसे कि यहाँ लिखा हुआ है प्रोजेक्ट वैकेंसी, आपको स्क्रीन और जूम करके दिखा देता हूँ। जैसे कि यहाँ देख रहे हैं लिखा है वैकेंसीज, इलेक्ट्रिकल के 280 हैं टोटल और मैकेनिकल के 360 और फिर इलेक्ट्रॉनिक्स के 164 और फिर सिविल के 30 और माइनिंग के 30। तो टोटल 900 कुछ पोस्ट हैं आप सभी के लिए और आप चाहें तो अप्लाई कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं एलिजिबिलिटी के लिए। आप सबसे पहले ऊपर ही ऊपर की बात करते हैं। जैसे कि स्क्रीन पर आप देख रहे हैं लिखा है NTPC powerful career with India's power Maharatna, ये इंडिया इंडिया का महारत्न कंपनी है एनटीपीसी। फिर लिखा है requirement of engineering executive training 2022 through GATE 2022, यानी कि गेट के माध्यम से अगर आपने इंजीनियरिंग किया हुआ है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसमें आप देखिए क्या लिखा हुआ है, डिसिप्लिन आपको कुछ इस प्रकार से मेंशन किया गया, प्लेस है, ये आपकी सैलरी कितनी दी जाएगी। सबसे बड़ी बात होती है सैलरी। सैलरी के लोग बेसिक पूछते हैं कितना सर हमारा बेसिक पे होगा, तो आपको मैं बता दूं कि चालीस हज़ार से लेकर एक लाख चालीस हज़ार तक बेसिक पे होगा ई वन ग्रेड के लिए। ठीक है, प्लेसमेंट आपको कहीं भी भेजा जा, जा सकता है, बस ट्रेनिंग के माध्यम से। ट्रेनिंग कुछ दिन करने के बाद आपको वन ईयर ट्रेनिंग होगी। वन ईयर ट्रेनिंग करने के पश्चात आपकी पोस्टिंग नए नए जगहों पे की जा सकती है। अभी बात करते हैं कि एज कितनी होनी चाहिए। एज की बात कर लेते हैं तो एज में आपको 27 ईयर्स कंप्लीट होने चाहिए या उससे एबव भी होगा तो भी चलेगा। ठीक है, तो इसी प्रकार से फुल डिटेल्स में दिया अप्लाई कैसे करना है।
अप्लाई करने का जो भी लिंक है आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दी जाएगी, वहां से भी क्लिक करके देख सकते हैं। और आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में नोटिफिकेशन भी लिंक प्रोवाइड कर दी जाएगी, वहां से भी देख सकते हैं। अब बात आती है पेमेंट आपको कितना देना होगा। पेमेंट ऑनलाइन करने के लिए पेमेंट आपको तीन सौ रुपये देने होंगे, जैसा कि स्क्रीन पर देख रहे हैं। ऑफलाइन ऑनलाइन किसी भी मोड से आप पेमेंट कर सकते हैं। अब बात आती है कि जनरल इंस्ट्रक्शन के बारे में कुछ चीज़ों को जानना ज़रूरी है कि हम कहाँ से बिलोंग करते हैं, कहाँ से नहीं करते हैं। तो इस सभी के बारे में आप पढ़ लीजिएगा, कुछ पॉइंट वाइज दिया गया है, टोटल आपके बारह पॉइंट दिया गया है और इन बारह पॉइंट को पढ़ने के बाद आप इस फॉर्म को आसानी से अप्लाई कर लीजिएगा। कोई डाउट लगेगा तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और मैं आप सभी को एक बार फिर मैं बताना चाहूँगा कि आपका जो फॉर्म अप्लाई करना स्टार्ट होगा वह अट्ठाईस अक्टूबर से स्टार्ट हो जाएगा और फिर लास्ट डेट इसका ग्यारह नवंबर तक है। तो दोस्तों इसी प्रकार से कोई भी लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए चैनल ansh study guru से जुड़े रहिएगा साथियों। नई नई वीडियो आप सभी को ansh study guru के माध्यम से मिलती रहेंगी। ओके, ऑल द बेस्ट, जय हिंद, जय भारत।